हाय गाइस, आज हम आपको वीडियो में बताने वाले हैं कि आप मेडिकल एजुकेशन का जो कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन का फॉर्म है वो कैसे फिलअप कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल या क्रोम ब्राउज़र पर चल जाना है। तो मैं क्रोम ब्राउज़र पर जा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको जा सकते हैं। उसके बाद मेडिकल एजुकेशन कमीशन सर्च करना है। आ, उसके बाद यहाँ पर W W dot M S C dot G O V dot N P यहाँ पर आप देख रहे होंगे। उसके बाद इस तरह से आ जाएगा, तो यहाँ पर इसको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा बहुत सारा। तो यहाँ पर MECEE-BL 2022 पर क्लिक करना है आपको। उसके बाद इस तरह से खुलकर आ जाएगा दोस्तों। तो आपको यहाँ पर इस तरह से रजिस्ट्रेशन मीन्स अभी तीन घंटा पहले से स्टार्ट हो गया है, दस बजे से आज के स्टार्ट हुआ है। तो अभी छत्तीस घंटा मीन्स छत्तीस day thirty six day four hours six minute बाकी है रिमाइनिंग। और पेमेंट का जो डेडलाइन है यहाँ पर लिख दिया है जैन थर्टी वन ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक है, तीन बजे तक। तो उसके बाद हम लोग यहाँ पर अगर आपको कोई दिकदारी होता है तो entrance at M S C dot G O V dot N P पर कर सकते हैं। आ, उसके बाद हम लोग यहाँ पर स्टार्ट रजिस्ट्रेशन पर करते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप एलिजिबल है कि नहीं देखने के लिए जो भी मेडिकल एजुकेशन का नोटिस निकला था फॉर्म पर वो आप देखें, रिफ़र करें। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए यहाँ पर मेंशन है, आप पढ़ सकते हैं मज़ा से। नोट अगर फिर भी वही चीज़ अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है आपको रिगार्डिंग फॉर्म फिलअप तो आप entrance at M S C dot G O V dot N P पर क्यूरी अपना पुट कर सकते हैं। नेक्स्ट पर जाना है। उसके बाद बैंक इंफॉर्मेशन दिया है कि आप कहाँ पर पेमेंट करना है आपको। तो ये पेमेंट जो है ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों होगा, आ, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। ई सेवा से वजह ई सेवा से आपको जाना है पॉपुलर सर्विसेज में और medical education MECEE-BL 22 एक हेडिंग का कराएगा, उसमें आपको फिलअप करना है, मीन्स अगर पे करना चाहिए। Transaction number is equal to voucher number, last six digit transaction number है। उसके बाद आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया गया है, जो भी स्टार रहेगा वो मैंडेटरी रहेगा, फिलअप करना है। नाम किस तरह से लिखना है यहाँ पर है, उस तरह से मिडल नेम नहीं है तो छोड़ देना है। और डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर किस तरह से लिखना है, पासपोर्ट या सिटीजनशिप पर जो भी पर मेंशन है वही लिखना है। अपलोड सिटीजनशिप का सर्टिफिकेट अपलोड करना है और डॉक्यूमेंट सब ये पढ़ सकते हैं आप। ये जो सबसे इम्पोर्टेंट है, कहने का मतलब कि आपको यहाँ पर फॉर्म सबमिट करने से पहले बहुत बार ऑप्शन मिलेगा कि आप सेव कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, लेकिन एक बार अगर सबमिट कर देंगे तो कुछ भी नहीं होगा। तो सो आप सबमिट करने से पहले आप बहुत बार टैली कर ले अपना फॉर्म को कि मेरा फॉर्म ठीक है कि नहीं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर if you are unable to print out, अगर कॉन्फ़िगरेशन प्रिंट आउट नहीं कर रहे हैं after submission of your form you can print it any time by clicking check your status. Means जब सबमिट कर रहे हैं उस वक्त नहीं होगा तो आप बाद में भी कर सकते हैं। फोटो इमेज रखना है, photo J P G, J P E G में रखना है। यहाँ पर देखो किस तरह से कान मुख देखना चाहिए, उस तरह से दो हंड्रेड के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
मीन्स छः महीने से ज़्यादा पुराना फ़ोटो नहीं होना चाहिए। उस तरह से इस तरह पे यहाँ पर दिया भी है इंस्ट्रक्शन, इस तरह के होना चाहिए। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स भी करने का मतलब फाइव हंड्रेड के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट में चलते हैं तो इस तरह से आ जाएगा। यहाँ से मेन जो फॉर्म का मसला है यहाँ से स्टार्ट होता है फॉर्म फिलअप का, कि general information all the mandatory है यहाँ पे स्टार वाला। तो अगर आप नेपालीज है तो नेपालीज में, फॉरेन है तो फॉरेन में क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको वाउचर नंबर चाहिए। देखिए यहाँ पर आपको फॉर्म फिलअप करने से पहले आपको पेमेंट करना पड़ेगा। नीट में क्या होता है, आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, बाद में पेमेंट कर सकते हैं। और उसके बाद ये कंटेक्ट नंबर तो आपके पास है, ये ईमेल है ही है। तो ये चीज़ किस तरह से ले आएंगे, वाउचर नंबर आप कहाँ से ले आएंगे उसको बारे में हम बता रहे हैं। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पीछे। तो जैसे कि आपको बैक पर बैक दो बार दबा गया तो यहाँ पर कार्ड पेमेंट है। तो कार्ड रजिस्टार्ट रजिस्ट्रेशन से पहले कार्ड पेमेंट है, तो आप कार्ड पेमेंट कर सकते थे। तो आप कार्ड पर अगर नेपालीज है यहाँ पर, तो नेपालीज है तो आपको चार सौ पचास, चार हज़ार पचास रुपये रखना है। अगर आप फॉरेन हैं तो आठ हज़ार तीन सौ रुपये रखना है। इसमें आपको अपना एड्रेस वगैरह फुल नेम रखना है। जैसे कि मैं Abhishek yadav सपोज मानो मैं Abhishek yadav रख दूँगा, रख दिया। और उसके बाद कंटिन्यू नेपालीज है यहाँ पर लिखा ही है। और उसके बाद कार्ड नंबर रखना है, एक्सपायरी कार्ड वगैरह रखना है। ये चीज़ आप कहने का मतलब कि ऑफलाइन भी पेमेंट कर कर वाउचर नंबर ले आ सकते हैं। जैसे कि इस तरह पेमेंट करेंगे तो यहाँ पर आपको वाउचर नंबर है, ये invoice number is equal to voucher number. अब आप कहने का मतलब कि इसी को दूसरे तरह से भी पेमेंट कर सकते थे। आप ई सेवा से फिलअप कर सकते हैं। ई सेवा से तो ई सेवा मेडिकल एजुकेशन ने कहा है आपको कहाँ मिलेगा, पॉपुलर सर्विसेज में। तो पॉपुलर यहाँ पर पॉपुलर सर्विसेज देखिए यहाँ पर है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है पॉपुलर सर्विसेज में, लेकिन नहीं है अभी फ़िलहाल में नहीं है। देखिए यहाँ पर नहीं है क्योंकि आज ही से स्टार्ट हुआ है, तो आज ही नहीं रखा गया है। मेडिकल एजुकेशन मीन्स ई सेवा अपडेट नहीं किया है अभी, कल या परसों में अपडेट हो जाएगा। तो आप यहाँ से भी पेमेंट कर सकते हैं, ऑफलाइन भी पेमेंट कर सकते हैं, आप प्लस आप खल्ती से भी पेमेंट कर सकते हैं। ये और ये सब चीज़ें रहे। और आप कहने का मतलब कि इस तरह से फॉर्म वाउचर आएगा तो उसके बाद आगे प्रोसीड कर सकते हैं। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि किस तरह से आप नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे किस तरह से आप आगे का प्रोसीजर कर सकते हैं जब हम लोग वाउचर एक वाउचर नंबर ले लेंगे और उसमें पेमेंट कर कर वाउचर नंबर लेकर आगे का प्रोसीजर बता देंगे। ओके, तब तक आप अगर अर्जेंट है तो इस तरह से प्रोसेस जा सकते हैं। अगर आपको थोड़ा वेट है तो आप नेक्स्ट वीडियो तक वेट कर सकते हैं। Okay, take care, have a good day.